Welcome back to my channel Lime and Life with SRK. आज हम बनाने जा रहे हैं कुछ ऐसा जो आपके बचे हुए खाने को एक नई ज़िंदगी देगा। अक्सर घर पर कुछ बच जाता है, आप नहीं जानते हैं कि इसे कैसे इस्तेमाल करें, तो ये recipe आपके लिए है जिसका नाम है Chicken Egg Sabji Delight। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि आप लोग को दिख रहा है कि यहाँ पर मेरे पास ना एक एग फ्राई है और कुछ यहाँ पर पीसेस हैं chicken, रोस्ट chicken के बोल सकते हैं, यानी कि Chicken Tikka. तो ये सब मेरे पास ना बचा हुआ था क्योंकि मॉर्निंग में मेरे बेटे ने ये एग खाया नहीं, मैंने उसके लिए बनाया था, तो ये भी रखा हुआ था। आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मेरे पास एक एग था, यानी कि मैंने उसी के लिए बनाया था, और साथ में यहाँ पर पाँच से छः पीस Chicken Tikka थे जो मैंने मंगवाया था और वो बच गए थे। तो इन सब बचे हुए को ही आज हम इस्तेमाल कर रहे हैं, क्योंकि देखिए हर घर में कुछ ना कुछ बच जाता है, कभी पनीर बच जाता है, कभी कोई सब्जी बच जाती है, तो उसका हम कैसे यूज़ करें और वो वेस्ट भी ना हो, ये उसी के लिए है। तो आप यहाँ पर कोई भी सामान ले सकते हैं जो आपके घर में बचा हो या फ्रिज में आपका रखा हो और आपको समझ में नहीं आ रहा हो कि इसका हमें क्या करना है। वो आपका नॉनवेज भी हो सकता है, वो आपका वेज भी हो सकता है। बस आपको इसी तरीके से ग्रेवी बनानी है जैसे मैं अभी बना रही हूँ। तो मैंने यहाँ पर कुछ सब्जियाँ ली हैं जो बेसिक आपके घर में मिल जाएंगी। यहाँ पर शिमला मिर्च था, टमाटर था, प्याज था, जिसको मैंने स्लाइस कर लिया था, और दो टमाटर की मैंने प्यूरी बना ली थी। बस बाकी आपके घर में सब कुछ अवेलेबल है। तेल गरम करिए और पहले हम थोड़े सब्जी को फ्राई कर लेंगे, क्योंकि हमारी दोनों चीज़ें ऑलरेडी पकी हुई हैं। तो हम थोड़ी सब्जी को भी, अ, फ्राई करेंगे ताकि इनमें एक अच्छा सा टेक्सचर आ जाए। जब फ्राई हो जाएगा तो बस हमें इनको बाहर निकाल लेना है। तो हमें बिल्कुल मतलब गोल्डन नहीं करना है, कोई कलर नहीं करना है, बस हमें थोड़ा सा इनको सॉफ्ट करना है, तेल में ही फ्राई करना है। अच्छा, तेल आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, इसमें बटर का इस्तेमाल कर सकते हैं, घी का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसमें भी आपको बनाना है उसका इस्तेमाल करिए। अब उसमें मैंने थोड़ा सा जीरा डाल दिया था, हाथ से क्रश करके मैं इसमें धनिया बीज डाल दूंगी। फिर मैं डाल दूंगी इसमें खड़ी लाल मिर्च, और इनके डालने के बाद मैं डाल दूंगी जो मैंने प्यूरी बनाई थी दो टमाटर की, और उसके साथ में लहसुन अदरक का पेस्ट, और इनको हमें अच्छे से भूनना है। फिर साथ में हम अपने बेसिक मसाले डाल देंगे, जैसे हल्दी, लाल मिर्च, धनिया, थोड़ा सा गरम मसाला। आप चाहें तो यहाँ पर पाव भाजी मसाले का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर पुलाव मसाला भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उनको डालिए, नमक डालिए और इस ग्रेवी को हमें अब पकाना है, क्योंकि टमाटर कच्चा है, तो जब तक ऑयल सेपरेट नहीं हो जाएगा तब तक हमें इसको पकाना है। ये सब्जी बहुत टेस्टी बनती है। मतलब ये जो हम मैं प्रोसेस आपको दिखा रही हूँ, ये इस तरीके से आप कोई भी नई सब्जी बना सकते हैं, खाने में बहुत टेस्टी लगती है। आप इस तरीके से पनीर की सब्जी बना सकते हैं, या आप आपके पास अगर जैसे हम कॉर्न खाते हैं, बॉयल कॉर्न, वो बच जाता है, उसकी सब्जी बना सकते हैं। आप बहुत तरह की इस ग्रेवी के साथ सब्जी बना सकते हैं और फटाफट से बनती भी है। एक नई सब्जी तैयार हो जाती है और सबको पसंद आती है। तो मैंने यहाँ पर देखिए सब कुछ डाल दिया था, जो मैंने फ्राई सब्जी किया था, जो एग था और जो मैंने टिक्के को स्लाइस किया था, उनको सबको डालना है। अपने हिसाब से पानी डाल दीजिए और इसको पका लीजिए दो से तीन मिनट के लिए और ये हमारी सब्ज़ी बिल्कुल तैयार हो जाएगी। अब यहाँ पर मैं थोड़ा सा कसूरी मेथी, क्रीम जो भी डालना है, आप इसको दूध में भी बना सकते हैं। अब अगर क्रीम नहीं डालना चाहते हैं तो आप कोकोनट क्रीम डाल सकते हैं यहाँ पर। अगर वो भी नहीं डालना चाहते तो आप यहाँ पर कर्ड भी डाल सकते हैं, लेकिन कर्ड यानी कि दही खट्टा नहीं होना चाहिए, क्योंकि खट्टे के लिए हमने यहाँ पर ऑलरेडी टमाटर डाला हुआ है, काट के भी डाला हुआ है, तो बहुत खट्टी सब्जी अच्छी नहीं लगेगी। डिपेंड करता है आपके चॉइस के ऊपर कि आप recipe को कैसे बनाना चाहते हैं। अब यहाँ पर देखिए मेरी सब्जी बिल्कुल रेडी हो गई। आप दाल चावल पराठा किसी के साथ या टिफिन में भी आप दे सकते हैं। बच्चे के टिफिन में दीजिए, हस्बैंड के टिफिन में दीजिए, सुबह के नाश्ते में बनाइए या दोपहर के खाने में आप फटाफट अपने लिए भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर मेरी ये chicken egg fried light बिल्कुल तैयार है और अब मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट recipe के साथ। तब तक के लिए thank you.